क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि at room temperature, room temperature दिया है 27 डिग्री सेंटीग्रेड। चलिए तो हमने इसका टी वन रूम मान लेते हैं, वो दिया है 27 डिग्री सेंटीग्रेड। अब इसको हमें कैल्विन में चेंज करना नहीं चेंज करना वो बात की बात है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो चेंज करेंगे। At room temperature the resistance of the heating element, एक एलिमेंट है उसका रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, 100 ओम दिया हुआ है रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। What is the temperature of the element if the resistance is found to be 117 ohm, यानी उसका रेजिस्टेंस हो गया 117 ओम। अब किसी का रेजिस्टेंस बढ़ता कैसे है? टेम्परेचर की वजह से बढ़ता है, तो इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ा होगा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि भाई ये बताइए कि इस रेजिस्टेंस होने पर उसका टेम्परेचर कितना हो गया, टी टू निकालिए आप। और गिवन है temperature coefficient of material, alpha से रिप्रेजेंट किया जाता है। अल्फा दिया हुआ है 1.7 point into ten power minus four, one point seven into ten power minus four degree centigrade inverse, ये अल्फा दिया हुआ है। देखो अगर हमको अल्फा की जानकारी है तो फिर रेजिस्टेंस की जानकारी है, अब हमको numerical की भी जानकारी है। अल्फा होता क्या है, किसी भी रज-, एक ओम का रजिस्टर अगर आप ले लीजिए, कितने ओम का, 1 ओम का रजिस्टर कोई ले लीजिए और उसका टेम्परेचर वन, भाई साहब सुन लीजिए पहले, ये फार्मूला मत लिखिए क्योंकि फार्मूला तो रट लिया, कहाँ से आया फार्मूला ये मालूम है आपको, मालूम है आपको, नहीं मालूम है, इसलिए फार्मूला कहाँ से आया वो समझिएगा। अल्फा का मतलब क्या होता है, एक ओम का रजिस्टर ले लीजिए, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ाइए और 1 डिग्री बढ़ाने में जितना रेजिस्टेंस बढ़ जाता वही अल्फा है। Alpha is the increase in resistance of 1 ohm resistor when we increase the temperature by 1 degree centigrade. अब देखो ध्यान से, फॉर्मूला अपने आप बन जाएगा। आपका पहले रेजिस्टेंस कितना था, आर वन, फिर आपने टेम्परेचर बढ़ाया कितना, डेल्टा टी, ठीक है। अब देखो एक ओम रेजिस्टेंस में कितना रेजिस्टेंस बढ़ा, अल्फा। तो अगर आर वन रेजिस्टेंस है तो कितना बढ़ेगा, R one two alpha. Temperature कितना बढ़ा, 1 डिग्री, और यहाँ कितना बढ़ रहा है टेम्परेचर, डेल्टा टी डिग्री। नहीं समझे, जब एक ओम रेजिस्टेंस था तो कितना इंक्रीज हुआ, अल्फा। 2 ओम में कितना इंक्रीज होगा, 2 अल्फा। तो आर वन ओम में कितना इंक्रीज होगा, आर वन अल्फा। एक डिग्री में कितना हुआ, अल्फा। 2 डिग्री में 2 अल्फा, डेल्टा टी डिग्री में डेल्टा टी, इतना बढ़ गया, यानी ये इतना बढ़ करके हो गया क्या, are to हो गया। यही तो आपसे कह रहे हैं, बन गया numerical, मतलब बन गया फार्मूला।
फार्मूला याद मत करिए। अब आपको इसलिए नहीं याद है कि पहले सिलेबस में रेजिस्टेंस थर्मामीटर हुआ करता था, resistance thermometer, constant volume thermometer सब पढ़ते थे स्टूडेंट। अब चूंकि वो थर्मामीटर यूज़ नहीं होते, भाई शुरुआती दौर था जब यूज़ हुए, अब वो यूज़ नहीं होते तो पढ़ाना भी बंद कर दिया। तो जब पढ़ाना बंद कर दिया तो उसको देना ही बंद कर दो। अच्छा अब तो डिजिटल आ गया, कुछ पढ़ने नहीं, पढ़ देख लेना है। वर्नियर कैलिपर्स की रीडिंग किसी को लेनी अब नहीं आती। अब कोई दुकानदार भी जो पहले देख लेता था वो ऐसे लगाता है अपना वो उसमें स्क्रू, स्क्रू गेज में अपना वो स्क्रू गेज उसको डिजिटली बता देता है कि इतने माइक्रॉन का ये तार है। सब गड़बड़ है। आर वन को इधर ले आओ तो R two minus R one upon R one into alpha बराबर क्या हो जाएगा, डेल्टा टी, यही तो होगा। तो R two minus R one upon R one into alpha और डेल्टा टी बोले तो T two minus T one. मैं फार्मूला बना रहा हूँ, वो आपको टी वन निकालना है, टी टू निकालना है, तो टी टू क्या हो जाएगा, R two minus R one upon R one into alpha plus T one. अब रख दो वैल्यू, are to कितना है वन हंड्रेड सेवनटीन माइनस हंड्रेड, तो ऊपर कितना आएगा सेवनटीन आएगा, नीचे कितना आएगा आर वन कितना है हंड्रेड, अल्फा की वैल्यू कितनी है one point seven into ten to power four minus का फोर और प्लस का टी वन कितना है ट्वेंटी सेवन। जरा इसको कैलकुलेट करिए, पॉइंट हटाओगे यहाँ पर जीरो खिल जाएगा, सेवनटीन टेन ज़ार एक सौ सत्तर हो जाएगा। अब देखो ये आपका कितना है टेन पावर माइनस टू बचेगा ना, टेन पावर माइनस टू ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, यानी ये आपका हो जाएगा one thousand plus twenty seven, तो one thousand twenty seven degree centigrade temperature इसका हो जाएगा। समझ में बात आई कि नहीं आई?